नमस्कार विद्यार्थियों, आज आपको b.Ed जो बच्चे कर रहे हैं उनको dainik path yojna की डायरी बनानी पड़ती है। वो कैसे बनाई जाती है इसके बारे में आपको बताया जाएगा। पीडीएफ जो है वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, उसका साइट का लिंक मिल जाएगा। और मेरे द्वारा जो है हर एक प्रकार के जो b.Ed से संबंधित सामग्री है वो डाली गई है। आप चैनल पे देख सकते हैं, मेरे साइट पे देख सकते हैं, उनकी पीडीएफ मिल जाएगी डेमो के रूप में। ये तो है नहीं कि प्रत्येक सब्जेक्ट का प्रत्येक टॉपिक का अलग अलग मैटर मिलेगा, लेकिन आपको हर एक चीज़ देखने को मिल जाएगी, आपको बहुत सारी मदद जो है वो मिल सकती है। बच्चों की आदत होती है कि पिछले साल की डायरी देखने के लिए, तो सभी बच्चों को तो वो डायरी कॉलेज के द्वारा दी नहीं जाती है, एक बार दिखा दी जाती है, लेकिन वो ये चाहते हैं कि हमें हमारे सामने वो चीज़ हो, तो उसको मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे सबसे पहले तो यहाँ पे जो ऊपरी ऊपर है छात्राध्यापिका या छात्राध्यापक का नाम लिखना होता है और यहाँ सब्जेक्ट हो जाता है। मैं इंग्लिश का दिखा रहा हूँ। यहाँ पे जो क्रम संख्या वो लगी हुई है, आपको बीस लेसन बनाने होते हैं, ठीक है। और यहाँ पे पाठ का शीर्षक या प्रकरण लिखा लिख दिया जाता है, जो आप पाठ पाठ का नाम देते हो, कौन सी क्लास है और किस तारीख को आप वो टॉपिक ले रहे हो और कितने नंबर पेज से कितने नंबर पेज तक वो लेसन बन रहा है, ये सारी चीज़ आपको दिखानी होती है। उसके बाद में आप क्या करोगे कि यहाँ से ये जो दी गई है कुछ उद्देश्य और विशिष्टीकरण, ये जो है आप मदद ले सकते हो। इसकी सहायता से आप जो आगे लेसन के अंदर टॉपिक बनाते हो, उद्देश्य लिखते हो लेसन के अंदर, तो इन पॉइंटों को ध्यान में रखते हुए ही आपको बनाना होता है कि ज्ञान के अंदर क्या आता है, पुनः स्मरण, पुनः पहचान या पद्य, शब्द, तथ्य, अवधारणा, ये जो चीज़ है ना, इन बिंदुओं की सहायता ले सकते हो आप। इसकी सहायता से क्या है कि आप कोई भी बिंदु जो है वो आसानी से बना सकते हो और आपको कक्षा कक्ष के अंदर इस चीज़ के बारे में बता भी दिया गया होगा, ठीक है। और ये कुछ जो संबंधित है कुछ बातें लिखी गई हैं जो एक छात्राध्यापक या छात्राध्यापिका के लिए आवश्यक होती हैं, ठीक है। प्रस्तावना कैसी होनी चाहिए, प्रश्नों की रचना कैसी होनी चाहिए, विषय भाषा का ज्ञान कैसे होना चाहिए, श्यामपट्ट कार्य कैसे होना चाहिए, सारांश कैसे क्या लिखना होता है, तो इस प्रकार से ये सारी चीज़ें आपको दी गई हैं। वेशभूषा कैसी होनी चाहिए, गणवेश कैसी होनी चाहिए, ये सब चीज़ें यहाँ पे दी गई हैं, ठीक है। वेशभूषा शालीन हो, इसमें ध्यान रखना। वेशभूषा जो होती है आ, बिल्कुल शालीन होनी चाहिए। कहने का अर्थ कोई जींस वगैरह या इस प्रकार के जो अटपटी यूनिफॉर्म हो जो छात्राध्यापक के लिए छात्राध्यापिका के लिए अच्छी नहीं है, वो नहीं पहननी। कॉलेज द्वारा जो निर्धारित यूनिफॉर्म है उसी का उपयोग करना है और उसी के अंदर ही लेसन देना है। इस प्रकार की जो कुछ एक मोटा मोटी जो बात है इनके ऊपर आपको ध्यान देना है। फिर यहाँ पे देखिए, ये समझने वाली बात है, इकाई की रूपरेखा। तो यहाँ पे क्रम संख्या लिख दी जाती है। इकाई जो साहित्य होता है उसमें तीन इकाई होती है। एक तो होता है गद्य गद्य पद्य और व्याकरण, ठीक है, तीन जो होती हैं इकाइयाँ होती हैं साहित्य के अंदर। तो यहाँ पे साहित्य में जैसे मान लो कोई भी हमने गद्य भाग लिया तो उसके अंदर जितने पाठ थे उसको उप इकाइयाँ भी बोला जाता है, प्रकरण भी बोला जाता है, या पाठ भी बोल सकते हो, टॉपिक भी बोल सकते हो, वो सारी चीज़ इसी के अंदर है। तो ये इस प्रकार से पहले गद्य के लिए गद्य के साथ पाठ आपने कंटिन्यू बना लिए, ठीक है, फिर पद्य भाग का लिया, फिर पद्य भाग के आपने जो पाठ थे वो बना लिए, फिर व्याकरण के लिए व्याकरण के पाठ बना लिए। तो इस प्रकार से कंटिन्यू चलना चाहिए, अन्यथा आपको क्या है इकाई नहीं बन पाएगी, वो यहाँ नहीं बन पाएगी। देखिए यहाँ पे जैसे मान लो यहाँ पे दे रखा है कि जो आपका सब्जेक्ट हो गया, यहाँ पे गद्य यानी इकाई का नाम हो गया। अब उप इकाई यानी इस इकाई से संबंधित ही कंटिन्यू पार्ट होने चाहिए। यदि आपने एक लेसन गद्य भाग का बना दिया, एक पद्य का बना दिया और एक व्याकरण का बना दिया, तो यहाँ ये इकाई व्यवस्थित नहीं बनेगी, और ये व्यवस्थित नहीं बनेगी तो आपका नील पत्थर यानी ब्लूप्रिंट वो भी सही प्रकार से नहीं बने बनेगा। अब आपके सामने हो सकता है ब्लूप्रिंट नया नाम हो, आपको कक्षा कक्ष में बताया नहीं गया हो, या ब्लूप्रिंट क्या होता है इसके बारे में जानकारी नहीं दी गई हो, तो उसका चैनल पे मेरे वीडियो पड़ा हुआ है, उसको आप देख सकते हो। ब्लूप्रिंट बनाते टाइम यहाँ पे दिक्कत आती है, यहाँ पे जो भी है आप यहाँ लिख दोगे डेट वगैरह आपकी जो है, फिर यहाँ पे इकाई जब यहाँ लिखोगे ना तो एक गद्य भाग का इकाई हो गया, उसके अंदर उप इकाई के अंदर यानी जो पाठ का नाम है, टॉपिक ले रखा है आपने, प्रकरण जो भी है वो लिखना है। शिक्षण उद्देश्य, इसके अंदर क्या करना होता है, जो आपके शिक्षण उद्देश्य हैं जितने भी, वो दो कौन से इसमें लिख दिए, दो कौन से इसमें लिख दिए, अलग अलग मतलब अलग अलग लिख दो आप सभी के अंदर, ठीक है। सहायक सामग्री आपने कौन कौन सी काम में ली, इस प्रकरण को पढ़ाते टाइम ये काम में ली, इसको पढ़ाते टाइम ये काम में ली, जो जो सहायक सामग्री आपने आ, काम में ली उसका विवरण यहाँ पे डालना होता है, शॉर्ट एंड स्वीट। सहायक सामग्री दो प्रकार की होती है, सामान्य और विशिष्ट, ठीक है, उनको अलग अलग यहाँ पे डाल सकते हो। फिर आप छात्राध्यापक या छात्राध्यापिका, यानी आपकी एक्टिविटी क्या रही और बच्चों की एक्टिविटी क्या रही, यानी आपने पाठ पढ़ाया, यहाँ पे ये इस प्रकार से लिखना है, मैं हिंदी में बता देता हूँ कि आपने पाठ पढ़ाया, बच्चों ने उसको ध्यानपूर्वक सुना, आपने के द्वारा जो भी क्वेश्चन किए गए उनका उत्तर दिया, या श्यामपट्ट पे जो भी काम करवाया गया उसको बच्चों ने अच्छी प्रकार से किया, ये चीज़ यहाँ पे लिखनी है। और बच्चों की एक्टिविटी रहेगी कि छात्राध्यापिका या छात्राध्यापक द्वारा जो भी काम करवाया गया था उसको बच्चों ने लिखा, प्रश्नों के उत्तर दिए, श्यामपट्ट पे जो काम करवाया वो अपनी पुस्तिका में लिखा, या जो पहले दिन का होमवर्क दिया गया था उसको जांच करवाई, ये चीज़ यहाँ पे लिखनी होती है। श्यामपट्ट सारांश में यहाँ पे कोई भी छोटा सा डेमो एक दो तीन जो भी शब्द यहाँ पे लिख दें, पाठ के अंदर से जो प्रकरण के अंदर से होना चाहिए। और मूल्यांकन के अंदर आप जैसे लास्ट में पाठ पढ़ाने के बाद में जो पांच क्वेश्चन करते हो वो क्वेश्चन आपने पूछे, बच्चों ने उत्तर दिया, वो मूल्यांकन के अंदर हो जाएगा। आप चाहो तो यहाँ क्वेश्चन भी लिख सकते हो।
बड़ा हो जाएगा थोड़ा सा। होमवर्क के अंदर आप क्या काम दिए बच्चों को, वो चीज़ यहाँ पे लिखनी है। तो इस प्रकार से ये पूरी जो चीज़ है वो यहाँ पे प्रत्येक पाठ का यहाँ विवरण हो जाएगा। जो आगे आप लेसन दे रहे हो ना, इसका विवरण यहाँ पे प्रत्येक का डालना है। इस प्रकार से चार पाठ का यहाँ हो गया, फिर चार पाठ का यहाँ हो गया, इसका इस प्रकार से ये, ये आप अलग अलग स्टाइल से ये थोड़े बहुत ये लगा भी सकते हो, ठीक है। यदि मान लो कि यहाँ पे बड़ा है कुछ, तो यहाँ पे इस प्रकार से इसको जितना ये कॉलम है इतना यहाँ चिपका दो, बाकी साइड में इस प्रकार से कर दो। तो इस प्रकार से आप कर सकते। चार्ट वगैरह कुछ आपने बनाया तो चार्ट का इस प्रकार से दिखा दो कि ये चार्ट बनाया था, यहाँ पे चार्ट लगा दिया। तो ये हो गया आपके जो इंडेक्स है वो स्टार्टिंग की कैसे भरनी होती है, ठीक है। दोबारा बता दूंगा मैं आपको। ये देखिए पहले ये पद्य भाग के हो गए, ठीक है, इस प्रकार से कंटिन्यू। और ये ग्रामर चल गया, तो ग्रामर के अंदर आपने क्या क्या पढ़ाया, इसी प्रकार से जैसे ग्रामर हो गया और ग्रामर के अंदर आपने टेंस पढ़ाए, टेंस के अंदर फिर जो उद्देश्यगत व्यवहारगत परिवर्तन है, जो उद्देश्य शिक्षण उद्देश्य है, वो यहाँ पे कोई भी एक एक दो दो लिख दें किसी पाठ उस पाठ का से संबंधित। सहायक सामग्री आपने क्या क्या काम ली वो लिख दें, आपने क्या क्या एक्टिविटी करवाई, बच्चों ने किस प्रकार से उसका रिस्पॉन्स दिया, श्यामपट्ट पे आपने क्या काम करवाया, ये सारी चीज़ मूल्यांकन प्रश्न पूछे और उसका बच्चों ने उत्तर दिया, ये चीज़ यहाँ पे लिखना है। होमवर्क आपने क्या दिया वो क्वेश्चन यहाँ पे लिख देना। तो ये इस प्रकार से आप डायरी के जो स्टार्टिंग जो इंडेक्स है उसको आप तैयार करोगे। यहाँ से dainik path yojna शुरू हो जाती है। यहाँ पे आप सबसे पहले डेट लगा दोगे, dainik path yojna एक या दो तीन चार पाँच जितनी भी है कंटिन्यू चलती जाएंगी। और नीचे विद्यालय का नाम लिख दोगे और इकाई कौन सी है, गद्य पद्य व्याकरण वो लिखना है, पाठ का क्रमांक कौन सा है आपका वो लिखना है, और प्रकरण आपका क्या है टॉपिक वो लिखना है, सब्जेक्ट, समय बजे से बजे तक लिखा हुआ है। तो यानी आपका पीरियड जैसे मान लो दस बजे से दस चालीस तक है तो यहाँ दस लिख दो, यहाँ दस चालीस लिख दोगे, आगे चालीस मिनट हो जाएगा। कालांश यानी आपका पीरियड कौन सा है, पहला दूसरा तीसरा, वो यहाँ पे लिख दोगे, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ पे लिखनी है और ये इसका उद्देश्य हो गया, ठीक है। और उसका व्यवहारगत परिवर्तन, व्यवहारगत परिवर्तन यहाँ से मैं बोल रहा था ना यहाँ पे लिखना है, तो वो यहाँ से लिखना है। यहाँ से ये जो है ना एक एक दो दो और एक चीज़ के यहाँ से इस इस साइड में प्रत्येक का शॉर्ट एंड स्वीट लिखना होता है पीछे। तो ये इस प्रकार से ये लेसन है इंग्लिश का, मैं डायरी दिखा रहा हूँ आपको, ये आप देख सकते हो। और फिर इस साइड में आपको सहायक सामग्री आपने लेसन में क्या क्या काम में ली, पूर्व ज्ञान, ठीक है, ये मेथड हो गए, कौन कौन सी विधियाँ काम में ली। और ये हो गया इसका प्रस्तावना, प्रस्तावना बनाना है। उसके बाद प्रस्तावना के बाद में आपका प्रस्तुतिकरण शुरू हो जाता है, ठीक है। प्रस्तुतिकरण के अंदर जो श्यामपट्ट कार्य ये है, इसमें एक कॉलम कम है विधि प्रविधि का, तो यहाँ पे कॉलम इस प्रकार से लाइन खींच के और विधि प्रविधि का एक कॉलम बनाना पड़ेगा आपको मैन्युअली। ये इस डायरी में मिस प्रिंटिंग है थोड़ी सी, ठीक है। यहाँ पे ये सारा सब कुछ हो गया। और ये देखिए यहाँ पे विधि प्रविधि यहाँ डाला हुआ है कंटिन्यू, तो यहाँ पे क्या करेंगे, एक लाइन खींच देंगे हम, लाइन खींच के यहाँ पे विधि प्रविधि लिख देंगे। दोबारा दिखा देता हूँ मैं।
इस प्रकार से, ठीक है। आप चाहो तो नोट कर लेना, एक लेसन मैं दिखा देता हूँ, बाकी पीडीएफ जो है इसकी लिंक मिल जाएगा आपको। ये इस प्रकार से पूरा साहित्य का मैं बता रहा हूँ आपको। बाकी डायरी कैसे बनाई जाती है, किस प्रकार से। यहाँ पे कोई भी आप चार्ट बनाते हो तो उसका चार्ट का मिनीचर लगाना होता है, यानी एक तो आपने मेन चार्ट बना लिया वो तो हो गया पूरा, और उसका छोटा मिनीचर यानी नेगेटिव के रूप में छोटा वो यहाँ पे लगाना है, ठीक है। यहाँ पे इस प्रकार से यहाँ मूल्यांकन क्वेश्चन हो जाएंगे। मूल्यांकन क्वेश्चन इस प्रकार से पहले थोड़े से इसमें हाँ निर्देश लिखना है, पहले निर्देश लिखना है, फिर मूल्यांकन क्वेश्चन लिखना है, फिर निर्देश लिखना है, मूल्यांकन क्वेश्चन लिखना है, और फिर होमवर्क हो गया। तो ये इस प्रकार से डायरी तैयार करनी है। और ये इस प्रकार से मैं और दिखा देता हूँ। ये देखिए चार्ट, और ये इस प्रकार से कोई बड़ा लगा रहे हो तो इस प्रकार से थोड़ा साइड में कहीं निकल रहा हो तो इस प्रकार से कर सकते हो आप, ठीक है। यह चार्ट का मिनीचर हो गया कि चार्ट में आपने क्या का, काम करवाया, श्यामपट्ट पे आपने क्या काम करवाया, उसका डेमो डायरी के अंदर लगाना है, तभी वो मान्य होगा। तो इस प्रकार से मैं आपको पूरी डायरी दिखा देता हूँ, ठीक है। ये इस प्रकार से डायरी बनानी है। प्रत्येक लेसन के अंदर एक चार्ट और एक श्यामपट्ट चिपकाना कंपलसरी है। बाकी जितने भी आपके शिक्षण उद्देश्य हैं उतने ही चार्ट लगेंगे और उतने ही ब्लैक बोर्ड लगेंगे, यानी श्यामपट्ट ये जो ब्लैक चार्ट है ये लगेगा इस प्रकार से, ठीक है। तो ये आप डायरी देख रहे हो, यहाँ से थोड़ा सा इसमें स्टाइलिंग करके चिपकाया गया है, दिखा देता हूँ, ये देखिए। तो ये इस प्रकार से आप डायरी जो है वो बनाओगे। ये इंग्लिश का है। बाकी आप साहित्यिक जितने भी लेसन हैं वो इसी प्रकार से इसी के अनुसार ही रहेंगे, ठीक है। और आपकी मार्किंग जो है विद्यालय के द्वारा की जाएगी, महाविद्यालय के द्वारा की जाएगी, दोनों जगह से की जाती है मार्किंग। तो इस प्रकार से आप जो है लेसन तैयार करें। ये देखिए सब मेथड लिख दिया, यहाँ ब्लैक बोर्ड नहीं लगाया, ये लेसन में दिक्कत है, कमी है, चार्ट वगैरह भी लगाना है। और ये देखिए यहाँ चार्ट वगैरह लगा दिए, चार्ट पे कोई मिनीचर वगैरह कुछ भी है। ये आपको क्या है, बड़े चार्ट का छोटा मिनीचर है, ठीक है। ये यहाँ पे हो गया। तो इस प्रकार से हम थोड़ा बहुत ऊपर नीचे कर सकते हैं। तो ये पूरी डायरी जो है वो है। कोई भी दिक्कत हो तो आप संबंधित अपने व्याख्याता से पूछें, क्योंकि ये डायरी का डेमो जो है वो ही दिखाया जा रहा है। बाकी लेसन कैसे बनाना है उसको अच्छी प्रकार से आप अपने संबंधित व्याख्याता से पूछेंगे, अपने कॉलेज से पूछेंगे, आपकी यूनिवर्सिटी के अंदर, आपके कॉलेज के अंदर किस प्रकार से बनवाए जाते हैं लेसन। बाकी लेसन का जो प्रारूप होता है, कहीं डायरी डायरी अलग अलग हो सकती है, ये भी ध्यान रखना।
डायरी के अंदर मिस प्रिंटिंग भी हो सकती है, डायरी में कुछ कम ज़्यादा भी हो सकता है। जैसे यहाँ पे प्रवेशक अनुसूची दे रखा है तो यहाँ पे जो भी जांच करता होता है उसको जांच करनी होती है, जो इस डायरी के अंदर थोड़ी सी जांच नहीं की गई है, ठीक है, क्योंकि कई जगह कर लेते हैं कई जगह करते नहीं हैं, तो इस कारण से। फिर आलोचना पाठ अवलोकन, ये कुछ कॉलेजों के अंदर अलग डायरी दी होती है, कुछ एक के अंदर साथ में शामिल हो जाती है। यहाँ पे क्या होता है कि आपका जो सहपाठी है उसका मूल्यांकन करना होता है, ठीक है, आप उसका मूल्यांकन करोगे, यानी इस प्रकार से आठ दो चार ये होते हैं, आपको उसका मूल्यांकन करना होता है। अलग से कोई डायरी दी होती है तो उसकी अलग से आप कर सकते हो। सूचना से लेकर चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.